हेलो एव्यों वेल्कम बैक तो मैं चैनल सो वीडियो स्टार्ट होने से पहले अगर आप मेरे चैनल बने होएं तो चैनल को ज़रू सब्सक्राइब कर लिए साथ में फैल आइक और जोड़ प्रेस करें मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस स्कैट को बनाने के लिए मैं यूज कर रही हूँ एक मीटर रियोन फैब्रिक का एक मीटर फैब्रिक में भी आप इसली इस फुल सर्कल स्कैट को बना सकते हो तो सबसे पहले फैब्रिक को हमें एक बार फोल्ड करना होगा लंबाई से तो इस तारा से फोल्ड कर लेने के बाद इस से दुबारा चोड़ाई से फोल्ड करना होगा तो इस तारा से हमारा एक रेक्टेंगल क्रेट हो जाएगा पर फैक्टली तो यहाँ पर हमें तीन साइट देख सकते, खुले हुए मिलेंगे, तो टोटल चार लेयर कपड़े की मिली है, एक साइट बंद मिलेगा, सभी साइट से, तो जिस साइट बंद है, मैं वहाँ से मार्किंग कर लेनी होगी, तो यहाँ से मार्किंग करेंगे, तो हमाहे पास कमर 22 इंच, यह था 14 इंच, तो हम िन राउन से कमर की Marking करेंगे, तो हिप राउन को हमें 6.28 से डिवाइट करना होगा, तो हमें मिलेगा 4.28, तो 4.28 पर हमें pod फविलाों करनी होगी, इसके बाद हम length देखेंगे तो हमें total length चाहिए थी 21 inch तो हमारी 20 थी जिसमें हमने एक inch margin लिया है और belt length को हमें minus कर देना है तो यहां 3 inch 21 में से मैंने minus किया है तो 18 inch हमारी total length आ गई है तो 18 पे marking कर लिया मैंने उसकी cutting कर लेनी है कमर वाला पार्ट है उसे हमें निशान से थोड़ा अंदर की तरफ काटना है एक दम निशान पर ही नहीं काट देना है तो इस तरह से ओपन करेंगे आप देख सकते एक भी जॉइंट हमारे नहीं आएगा हमारी फुल घेर वाली स्कट यहां पर कट हो जाएगी अब यहां पर हम इसके कमर की नाप करेंगे तो हमें मिल रहा है 32 इंच तो अब हमें बैल्ट निकालनी होगी की चोड़ाई हमें साड़े छे इंच लेनी है बैल्ट की लंबाई है मैंने 34 इंच लिए 32 में दो इंच एक्ट्रा रखा है मैंने अब बैल्ट को हमें 20 से कट करना होगा क्योंकि हमें आगे के हिस्से की बैल्ट में बुक्रम लगानी है और पीछे के में हमें इलास्टिक रखनी है तो सबसे पहले हम जो आगे का हमारा हिस्सा रहेगा बुक्रम बाला उसके लिए बुक्रम को हम अटैज करेंगे तो यहाँपन मैंने यह चिपकने वाली बुक्रम यूस की है तो बुक्रम को हमें टोटल बैल्ट से आधा चोड़ाई से कट करना है बुक्रम की लंबाई भी मैंने सत्रा इंच ही रखी है बुक्रम की चोड़ाईया मैंने रखी है रहा हूं धा इंच हमें बुक्रम को यहाँ मैंने इस्टिक कर लिया है इसके बाद बुक्रम चिपकाने के बाद हमें फैबरिक को इस तरह फोल्ड कर लेना है और इस कार्ट पे इसको हमें सिलना होगा तो यह हमारा जो आगे का पार्ट है जो बुकरम बाला और यह हमारा पीछे का पार्ट हो गया जिसमें हम इलास्टिक को एट करेंगे तो यहाँ पर मैं जो हमारे बुकरम बाला पार्ट है वो इस कार्ट के आगे की साइड जो हमारे corner है वहाँ से रखते हुए सिल देना होगा और आदा इंच हमें आगे की तरफ छोड़ना होगा joint लगाने के लिए दूसरी belt का बाद में तो इस तरह से आदा इंच आगे की साइद छोड़ते हुए slide देनी है एक pad की slide हमें देनी होगी इसको मैंने इस तरह सिल लिया है अभी जो पीछे वाला बाल्ट है हमारा elastic बाला उसे हम सिलेंगे तो इसको भी यहाँ पर मैं आदा इंच तक छोड़ दूगी क्योंकि साइद पर हमें इसे बाद में सिलना होगा attach कर देना होगा दोनों को अपस में इसलिए आदा इंच इस तरह से छोड़ना है इस पर भी हमें एक पैज की स्लाई देते हुए attach कर देना है इस तरह से मैंने इस पर भी एक पैज की स्लाई देते हुए attach कर लिया है तो यहां हमारे साइड पे आधा आधा इंच हमने छोड़ दिया है दोनों बैल्ट में इसलिए दो इंच एक्ष्ट्रा लिया था बैल्ट के लिए मैंने अभी हम लास्टिक को एड़ करेंगे पीछे का हिस्सा हमारा सत्रा इंच है तो सत्रा का में लगबग आधा दो लेना ही होगा तो यहां मैं आठ इंच की लास्टिक लूँगी तो लास्टिक को हमें पिन की हैल्प से पीछे वाले हिस्से में दालना है हमारा जो बुक्रम बाला हिस्सा आगे की तरफ इसकायट में आएगा तो लास्टिक को इस तरह इंसर्ट करने के बाद दोनों साइड से लास्टिक को सिल देना होगा ताकि वो खिसके नहीं तो पहले लास्टिक को दोनों साइड से में जॉइंट लगाना होगा पिर निकाल देने के बाद तो यहां पर इस तरह से दोनों साइड लास्टिक को हमें दबाना है जिससे वो खिसके नहीं दोनों साइड दबाने के बाद हमें एक बीच में स्लाइड देनी है खीचते हुए फैवरिक को तो कपड़े को इस तरह से खीचते हुए स्लाइड देनी है देखिए आप गैदर्स बहुत अच्छे से आ जाएंगे तो हमारा एक साइड एरिया क्रिएट हो गया है अभी जो ज सेड आप ऑफ यी के दिख सकते हैं फीचते हैं थी जो जो गोरे देना है तो दोनों साइड इस तरह से स्लाइड देते हुए अच्य कर लिए मैं ने प्यक्च कर सकते हैं देख सकते हैं जैसे इस स्काय services क्रिक पर्क्रों एंड इसली आप ये प्रिटी सी स्कैट को केट कर सकते हैं